नमस्कार दोस्तों, Civil Engineering Support में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त इंजीनियर अभिषेक सिंह। दोस्तों, हाउस कंस्ट्रक्शन से लेकर के किचन बनाने तक, यानी कि स्लैब की मोटाई से लेकर के स्लैब की हाइट तक, उसकी चौड़ाई तक हर एक जानकारी मैंने दिया। आज आपको एक बहुत ही ज़बरदस्त किचन के Walkthrough पे लाया हूँ। दोस्तों, अगर आप इस वीडियो को पूरा देखते हैं तो मुझे यकीन है दोस्तों कि अगर आप अपने लिए जब घर बनवाएंगे या फिर घर बनवा रहे होंगे तो बहुत सारा आइडिया आप इस किचन से ले सकते हैं। जो आइडिया आपको अच्छा लगेगा उसे फुल्ली कॉपी कर दीजिएगा। जो आइडिया थोड़ा सा लगेगा कि इसमें और कुछ इम्प्रूवमेंट चाहिए, वैसे तो इस किचन को बनाते समय हर एक चीज़ का ध्यान रखा गया है जो कि मुझे बहुत ही अच्छा लगा रहा है दोस्तों। दोस्तों अगर बात कर लेते हैं तो इस किचन में स्लैब भी डलवाया गया था। बहुत जगह मॉडुलर किचन होते हैं जिसमें स्लैब ही नहीं ढलवाया जाता, लेकिन इसमें स्लैब ढलवाने के बाद में ऊपर से दोस्तों पत्थर स्लैब पे लगवाया गया है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों कि इसकी फिनिश की। तो जिस भी मिस्त्री ने इसका काम किया है दोस्तों, बहुत अच्छे तरीके से फिनिशिंग दी है। चलिए मैं आपको इसमें लगे हुए बास्केट की एक झलक दिखाता हूँ। दोस्तों ये रेडीमेड आता है, ठीक है, ये बास्केट रेडीमेड आता है। और ये आप जो फर्नीचर का काम देख रहे हैं दोस्तों, ये आपको मिस्त्री से करवाना है। तो कुछ इस तरह से पूरा का पूरा दोस्तों स्लैब के नीचे वाला जो एरिया है उसको कवर कर दिया गया है, उसको पार्ट वाइज इस तरह से बांट दिया गया। ये इसमें दोस्तों सेल्फ क्लोज कब्जा लगाया गया है, hydraulic कब्जा भी बोला जाता है। इसको हल्का सा बस प्रेस कर देंगे तो ये अपने आप दोस्तों लॉक हो जाता है। इसको अपने हाथ से सटाने की ज़रूरत दोस्तों नहीं है। उसी तरह से दोस्तों रैक के ऊपर भी आप देखेंगे तो पूरा का पूरा एरिया को दोस्तों कवर कर लिया गया है। इससे दो फ़ायदा हो रहा है दोस्तों, एक तो हमें सामान रखने के लिए जगह भी मिल जा रहा है और दूसरा फ़ायदा ये है दोस्तों कि इसमें एक पैटर्न दिया गया है जिससे कि इसकी खूबसूरती भी बढ़ जा रही है दोस्तों। अगर बात कर लेते हैं टाइल्स की, टाइल्स कहाँ तक लगवाना है, तो इसे हमें लिंटल लेवल तक ले जाना है। उससे ऊपर ले जाते हैं तो वो थोड़ा भद्दा लगता है, उससे नीचे हम रखेंगे तो स्टेन वगैरह का दिक्कत है, इसलिए लिंटल लेवल तक हमें रखना ही होगा। ये दोस्तों कुछ ऊपर इस तरह से कवर्ड बनाए गए हैं। ये अलमीरा है, इसमें आप आसानी से सामान रख सकते हैं और उसके नीचे में भी दोस्तों आपको सामान रखने के लिए जगह मिल जाता है। तो कुछ इस तरह से दोस्तों अब इस घर, इस किचन में अगर एक चिमनी लगा दिया जाए दोस्तों तो मुझे लगता है कि इसमें किसी चीज़ की कमी नहीं रह जाएगी। बस एक ही चीज़ की कमी लग रही है मुझे, वो है चिमनी के। तो ये अगर चिमनी लगा दिया जाए पूरे का पूरा दोस्तों ये किचन जो है वो बहुत ही मॉडर्न हो जाएगा। और साथ ही साथ दोस्तों आप अपने अनुसार, अपने बजट के अनुसार इस किचन से क्या कुछ एडप्ट कर सकते हैं आप हमें कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। और कोई दिक्कत है, कोई सवाल है, कोई सुझाव है तो उसको भी आप कमेंट बॉक्स में डाल सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों।